मैं यहाँ दो अलग अलग तरीक़ों से स्टफ़ chili बना रही हूँ। तो friend, Anjana Dixit ki Aasaan recipe में मैं आपका स्वागत करती हूँ। इसके लिए मैंने 250 ग्राम मोटी वाली मिर्च ली है। इस तरह की मिर्च लेनी है, ये कलर में लाइट होती है और बिल्कुल तीखी भी नहीं होती है। तो इसको मैंने अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लिया है। अब बीज से हम इसको चीरा लगा देंगे। इसके बीज नहीं निकाल रहे हैं क्योंकि इसके बीज बिल्कुल भी तीखे नहीं हैं। सारी मिर्च इसी तरह से काट कर तैयार कर ली है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो सबसे पहले पैन में हम मूंगफली ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आधी कटोरी मूंगफली है, इसको ड्राई रोस्ट कर लिया, निकाल लेते हैं। अब इसी पैन में मैं एक टीस्पून सौंफ और एक टीस्पून जीरा डाल रही हूँ और इनको भी ड्राई रोस्ट कर लेती हूँ। हल्की सी खुशबू आने लगी है, ज़्यादा ड्राई रोस्ट नहीं करना है, इसकी नमी निकल जाए बस इतना ही करना है। तो ये भी भुन गए हैं, इनको भी निकाल लेती हूँ। अब इसी पैन में मैंने दो टेबल स्पून तेल डाल लिया और एक छोटी कटोरी बेसन। इनको भी धीमी धीमी आंच पर भून लेना है जब तक कि ये गुलाबी ना हो जाए। बेसन को भुनने में छः सात मिनट लगेंगे और छः सात मिनट बाद आप देखेंगे कि बहुत अच्छा कलर आ गया है, खुशबू भी आ रही है और कलर भी चेंज हो गया है। तो अब इस स्टेज पर हम गैस को बंद कर देंगे और थोड़ी देर हिलाते हुए पैन को ठंडा कर लेंगे। तो जब तक बेसन ठंडा हो रहा है तब तक मूंगफली के दाने और भुना हुआ सौंफ जीरा तीनों को एक साथ मिक्सर के जार में डालकर पीस लेते हैं। पाउडर रेडी हो गया है, बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं पीसना है। तो बेसन भी इधर ठंडा हो गया है। तो चलिए सबसे पहले हम इसको छान कर इसकी गुठलियाँ अलग कर लेते हैं। तो अब इस छने हुए बेसन में पिसे हुए मूंगफली और सौंफ जीरा को मिक्स कर देते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम मसालेदान के मसाले ऐड करते हैं। तो आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला का पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया का पाउडर और आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर। इनको भी मिला देते हैं। और यहाँ पर हमने अदरक और लहसुन कूट कर ले लिए हैं। तो ये एक इंच अदरक का टुकड़ा था और आठ दस कलियाँ लहसुन की, इनको कूट लिया और इनको भी इसमें मिक्स कर दिया। अब डालते हैं स्वाद के अनुसार नमक और इस मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो ये बेसन का मसाला हमको थोड़ा ज़्यादा लग रहा है तो हम थोड़ा सा मसाला एक प्लेट में अलग रख लेते हैं, ज़रूरत पड़ेगी तो इसको भी यूज़ कर लेंगे, क्योंकि हमको थोड़ी सी ही मिर्च बेसन वाली बनानी है, इसलिए हमने थोड़ा सा मसाला ले लिया और इसमें पानी का छींटा दे देकर स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा हार्ड या बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मसाला नहीं रखना है। अब ये मसाला हमारा मिर्चियों में भरने के लिए रेडी है। तो सारी मिर्चियों को इसी मसाले से हम दबा दबा कर अच्छी तरह से भर लेंगे। तो बेसन वाली स्टफिंग की मिर्च तो तैयार हो गई है।
तो अब मैं आलू का मसाला भी तैयार कर लेती हूँ। यहाँ मैंने आधी मिर्चियाँ अलग कर ली थी। अब इन मिर्च में भी मैंने चीरा लगाकर रख लिया है। यहाँ दो छोटे साइज़ के उबले आलू मैंने ले लिए हैं। इनको मैं कद्दूकस से अच्छी तरह से ग्रेट कर लेती हूँ। इसी मसाले में मैंने दोनों उबले आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। तो ये जो भरी हुई मिर्च है, इनको साइड में रख देती हूँ और अब आलू का मसाला तैयार कर लेती हूँ। तो ये जो उबले आलू हैं, इनमें अभी मसाला पर्याप्त नहीं है। तो अब मैं इनमें मसालदान से सूखे मसाले ऐड करती हूँ। इस आलू मसाले में भी मैं हल्दी, गरम मसाला पाउडर, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, सारे मसाले हमें अपनी पसंद के हिसाब से ही लेने हैं। थोड़ा सा अमचूर पाउडर और नमक इनको ऐड कर दिया और अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। बेसन आलू का ये मसाला बहुत ही टेस्टी बना है। एक बार Friend आप बनाएँगे तो इसको बार बार बनाना पसंद करेंगे। मसाला तैयार हो गया है। अब इस स्टफिंग को भी मैं मिर्च में भर लेती हूँ। इसी तरह से अच्छी तरह से दबा दबा कर भरते हुए हम सारी मिर्चियाँ बनाकर तैयार कर लेते हैं। सारी मिर्च भरकर तैयार हो गई है। अब मैं यहाँ पर थोड़े से सेव ले रही हूँ। ये नमकीन वाले बारीक सेव हैं। इनको भी ऊपर से पतली लेयर लगा दी। ये सिकने के बाद में इनमें कुरकुरापन आएगा तो खाने में बहुत अच्छी लगती हैं। सारी मिर्चियों में इसी तरह से सेव लगाकर तैयार कर लेते हैं। आलू वाले मसाले की मिर्च में सेव लगाकर तैयार कर लिए हैं। अब इनको साइड करते हैं और ये जो बेसन वाले मसाले की मिर्च है, इसको भी हम सेव से कवर कर लेते हैं। तो जैसे हमने आलूओं में सेव लगाया था, ऐसे इसमें भी लगा लेते हैं, दबा देते हैं और सारी मिर्च इसी तरह से तैयार कर लेते हैं। दो अलग अलग मसालों की मिर्च भरकर तैयार हैं तो अब चलते हैं गैस की तरफ़। तो अब गैस पर पैन चढ़ा देते हैं और इसमें दो टेबल स्पून तेल डालते हैं। बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है, कम तेल में ही ये सब्ज़ी बहुत अच्छी बन जाती है। तेल हल्का गर्म हुआ है, उसी समय हम हींग डाल देंगे, हींग जले ना। और अब हम बारी बारी से सारी मिर्चियों को लगा देंगे। तो पहले मैं बेसन वाली मिर्च को लगा देती हूँ और इसको कवर कर देती हूँ। स्लो आंच पर पाँच मिनट के लिए पकने देती हूँ। पाँच मिनट हो गए हैं, इनको खोल लेते हैं और पलट कर देखते हैं। ये नीचे की तरफ़ पक रही हैं, अच्छी खासी पक गई हैं। अब हम इन्हें पलट देते हैं और पलट कर फिर से ढक्कन से कवर कर देते हैं।
तीन चार मिनट हो गए हैं, इनको फिर से हम खोलते हैं और उलट पलट देते हैं। जिस साइड में मिर्च पकी नहीं है उस साइड को नीचे कर देते हैं। मिर्च का मॉइस्चर कम ना हो इसके लिए हल्का सा पानी का छींटा दे दिया, फिर से कवर कर दिया और उलट पलट के हमें दो तीन मिनट में इनको पका लेना है। मिर्च रेडी हो गई हैं, बहुत जल्दी पक जाती हैं। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं। ये देखिए बेसन वाली मिर्च तो तैयार हो गई हैं। अब हम आलू वाली स्टफिंग को पकाते हैं। तो सेम जिस तरह से हमने बेसन वाली मिर्चों को बनाया था इसी तरह से इस मिर्च को भी बना लेना है। तो इसमें भी मैंने दो टेबल स्पून तेल डाल दिया, सारी मिर्चों को लगा दिया और उलटते पलटते हुए हमें इनको ढककर पकाना है। पाँच पाँच मिनट में खोलते रहना है, फिर से हिला लेना है और ढककर पका लेना है। और इनकी ऊपर की स्किन जले ना, इसके लिए बीच में एक बार हमें थोड़ा सा पानी का छींटा दे देना है। तो करीब एक चम्मच हमें पानी डाल देना है और वापस ढककर पका लेना है। बढ़िया मिर्च तैयार हो गई हैं। ये देखिए इनको बनाने में कोई झंझट भी नहीं है और स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। इसको एक बार बनाकर रख लें, फिर दाल चावल पूरी पराठा किसी के भी साथ खाएं, बहुत अच्छी लगती है। और एक बार इसको बनाकर रख लें तो ये पाँच छः दिन तक फ्रिज में रख कर आराम से खाई जा सकती है। अब मिर्च पूरी तरह से पक गई हैं तो अब हम इनको निकाल लेते हैं। ये देखिए इतनी बढ़िया मिर्च बनकर तैयार हो गई है। तो अब प्लेटिंग कर लेते हैं। सारी मिर्चें बहुत अच्छी बनी हैं और इनको बनाने में 20 से 25 मिनट लग गए हैं। बहुत कम समय में भी नहीं बनती हैं, ये तो सब कहने की बातें हैं, लेकिन हाँ 10-15 मिनट हमें मसाला तैयार करने में लगते हैं और 15 मिनट ही हमें इनको पकाने में लग जाते हैं। तो 25 से 30 मिनट के बीच में ये मिर्च बनकर तैयार हो जाती है। तो Friend, अगर आपको हमारी स्टफ chili की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए कि मेरी रेसिपी आसान है या नहीं। मुझे आपके कमेंट्स का।